श्री गुरु चरड सरोज रज निजमन मुकुर सुधा वर्ण हुरगु वर्विमल जसो जो दायक फल चार बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार बल बुद्धि विद्यादे हुमों है हर हुँ कलेश विकार जै हनुमान ग्यान गुन सागर जै कपेस ते हो लोक उजागर रामदूत अतुलित बल धामा अंजने पूत्र पवन सुतनामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमत निवार सुमत के संगी कंचन वरन विराज सुहे सा कानन कुंदल कुंचित के सा हाथ बजर और भजा विराज काधे मूझ जले हुसाज शंकर सुवन के स्रीनन्दन तेज प्रताप महा जगवन्दन वेद्यावान गुणियति चातुर रामकाज करिवेकों आतुर प्रभू चरित्र सुनिवेकों रसिया राम लखन सीता मन बसिया सुक्ष्म रूप धरिसिया ही देखावा विकट रूप धरिलंक जरावा भीम रूप धरियसुर संहारे राम चंद्रजी के काज सारे लाए सजीवन लखन जियाए श्री रघुवीर हरश उरलाए रघुपति के ने बहुते बढ़ाए तुम मम प्रिय भरत समभाई सहस बदन तुम्रो यस गावे अस कही श्री पते कंठ लगावे सनकादिक ब्रम्हादि मुमीशा नारद सारद सहेत अहीसा जम कुबेर दिग पाल जावाते कभी कोवित कही सकै कहाते तुम उपकार सुग्रीव ही की नहा राम मिलाए राजपद देना तुम्हरो मंत्र विवेशन माना लंकेश्वर भय सब जग जाना जुग सहस्त्र योजन पर भानू लिल्यो ताहे मधुर भल जानू प्रभु मूत्र कामेली मुख माही जला देलांग गय अच्रज नाही दुर्गम काज जगत के जेते सुगम अनू ग्रह तुम रेते ते राम दुआरे तुम रखवारे भोत नाग्या बेनू पैसारे सब सुखल है तुम्हारे शर्णा तुम रक्षक काहो को धरना आपन तेज सम्हारों आपे तीनों लोक हाखते कांपे भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे ना से रोग हरे सब पीडा जबत निरंतर हनुमत भीरा संकट ते हनुमान छुडावे मन क्रम वचन धान जोलावे सब पर राम तपस वी राजा दिन के काज सकल तुम साजा और मनों रख जो कोई लावे सोय अमित जीवन भल पावे चारों युग प्रताब तुम्हारा है प्रसीद जगत पुजियारा साधु संक के तुम रखवारे असुर निकंदन राम तुलारे अश्ट सिधिन अवनिधि के दाता असवर दिन जान की माता राम रसायन तुम्हरे पासा सदार हो रखुपती के दासा तुम्हरे भजन राम को भावे जनम जनम के दुख विसरावे अंत काल रखुवर पुर जाई जहां जनम हरे भत कहाई और देवताचे इतना धरई हनुमत से सर्व सुख करई संकट कटै मिटे सब पीडा जो सुमिरे हनुमत बल बीरा जय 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 हनुमान गोसाई कृपा करहू गुरुदेव की नाही जो सत बार पाठ कर कोई छूट ही बंदे माहा सुख होई जो यह पढ़े हनुमान चली सा खोई से दिसा की गौरी सा तुल से दास सदाहरी चेरा की जय नाथ रिदय महडेरा की जय नाथ रिदय महडेरा पवन तनाय संकट हरन मंगल मूरती रूप राम लखन सीता सहित रिदय बसहो सुरभू की जय नाथ रिदय महडेरा नियांजनं समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छाया मातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं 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 निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं तम्नमाभीशनेश्वरं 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 निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं तम्नमाभीशनेश्वरं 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 निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं तम्नमाभीशनेश्वरं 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 निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं तम्नमाभीशनेश्वरं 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 निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं तम्नमाभीशनेश्वरं निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं तम्नमाभीशनेश्वरं निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं तम्नमामीशनेश्वरं निलान्जनं समाभासं रविपुत्रं यमागरजं छाया मातंड संभूतं साक्ष मिला कल युग में भी मिला दुखियन को आशीश्व साक्ष मिला कल युग में भी मिला दुखियन को आशीश्व रगुवर असवर दिन है अमर जीवन का पीश्व है हनुमत अमर जीवन का पीश्व काज किये रगुवर के तुम लाई संजीवन साथ काज किये रगुवर के तुम लाई संजीवन साथ हनुमत तेरी जय जय हुई बने दुखियन के नात है हनुमत बने दुखियन के नात अध्भुत रूप सुहावना बलशाली है बुजंग अध्भुत रूप सुहावना बलशाली है बुजंग काज जने उं हात गदा देह पे लाली रंग है हनुमत देह पे लाली रंग रगुवर के तुम दास हो भरत प्रिये जसभाई रगुवर के तुम दास हो भरत प्रिये जसभाई जहां कथा है ओत राम की करत सदा गुआई है हनुमत करत सदा गुआई बाल रूप में केडा भी अजब की ये भाईलीन धदक सुरज संग लीली गए अरज पे जीवन दीन है हनुमत अरज पे जीवन दीन केसरिनंदन कहलाते संकट मूचन नाम केसरिनंदन कहलाते संकट मूचन नाम रामदूत पच्च मूख शोवित केश किंधा है धाम है हनुमत केश किंधा है धाम सुन्दर का अंड रामायन में अदभुत वर्णन रूप सुन्दर का अंड रामायन में अदभुत वर्णन रूप ध्वानर मुख बल शाले तुम्ध रामुभत प्रामूख है हनुमत रामुभत प्रमुख जब जब पीडा पड़े भगतन की सनमुख आते हमेश जब जब पीडा पड़े भगतन की सनमुख आते हमेश सब संतन के रखवाले हर लेते हो कलेश है हनुमत हर लेते हो कलेश अक्षै मार कुमार को लेल गए तुम प्राण अक्षै मार कुमार को लेल गए तुम प्राण अच अच जान के रामभद की विविशन देते सम्मार है हनुमत विविशन देते सम्मार जिस पे किरपा हो राम की उस पे लगे ना जोग जिस पे किरपा राम की उस पे लगे ना जोग जिस पे किरपा हो हनुमत की धरे ना कोई रोग है हनुमत धरे ना कोई रोग मंगलवार के वत से होते हैं पूरे काम मंगलवार के वत से होते हैं पूरे काम सो पूजन के एक बरावर हनुमत संग राम का नाम सुरसा लंकिनी दूर मुख भी समल न पाए में सुरसा लंकिनी दूर मुख भी समल न पाए में मुख में समा कर निकल गए करमस तक में छेड़ है हनुमत करमस तक में छेड़ लंका सोन की जल गई जहरावन करवास लंका सोन की जल गई जहरावन करवास लाक सचित हनुमत समझाए राम है सब के नात है हनुमत राम है सब के नात रावन अच्च रज जान कर सोचे मा था पीट रावन अच्च रज जान कर सोचे मा था पीट बज रंगी बस राम रटे राम नाम है मीट हनुमत राम नाम है मीट मुख से कही बात की चर्च करे हर बार मुख से कही बात की चर्च करे हर बार हनुमत संग जो राम कहे उसका हो बेड़ा पार है हनुमत उसका हो बेड़ा पार लांग गए सो जोजन की समुंद्र की खाई खार लांग गए सो जोजन की समुंद्र की खाई खार काज की ए रगुवीर की होने लगी जैकार है हनुमत होने लगी जैकार चिंतित मन अचेत सी माता सियासन मूख देव मुत्रि का कर जोर के बन गए राम के दूद है हनुमत बन गए राम के दूद खोजत राम सियाको है बिचमाला निशकाम वो वस तो किस काम की जिसमें नहीं हो राम है हनुमत जिसमें नहीं हो राम देख हिराम अशर जिसे दिन आशिस है खास जब तक है ये स्रिष्ट जिवित यूगो यूगो तुम दास है हनुमत यूगो यूगो तुम दास राम नाम की लूट है संग में हनुमत जूट अंतिसमें ये ही काम आएंगे सब जाएंगे रूट है हनुमत सब जाएंगे रूट तुम सा संत ना कोई है ना यूगी है महान सब कुछ जग में पा जाएंगे वो जपे जो तेरा ना है हनुमत जपे जो तेरा ना जैसे राम के काज सवारे बन के राम के दूद जैसे राम के काज सवारे बन के राम के दूद वैसे ही मेरे काज सवारो है अंजन के पूद है हनुमत है अंजन के पूद शर्णा गत बन आप के मैं आया तिरे दूद जैसे दुखियन की पार लगाए मेरा भी करना उधार है हनुमत मेरा भी करना उधार वेद पुराण ना जानू में ना जानू कोई काम मैं मूरक बस इतना जानू बस हनुमत तेरा ना है हनुमत लाल देही लाली लसे अरुधर लाल लंगूर दर्शन तेरा चाहू मैं घर मेरे आना जरूर है हनुमत घर मेरे आना जरूर सोना है तुम तो क्रिपालो हो तुम ही कहला तेरा मेश्ट राम दुलार राम सखाजस तुम दाने हो स्रेश्ट है हनुमत तुम दानी हो स्रेश्ट निस दिन जो हनुमान जपे प्राता कर उपवास दुख ना पाप गेर कभी हो कस्टो का नास है हनुमत हो कस्टो का नास कलम उठा कर जोडिके शिवहर करे गुणगान कलम उठा कर जोडिके शिवहर करे गुणगान विर्बज रंगी हनुमत के है करपा के निधान जैंगनेश गिर जासवन बंगल करण ग्रेपान दीनन के दुख दूर करे के जैनाथ निहाल जयती जयती शनी देब दयाला करत सदा भातन प्रति पाला चारी भुजातन उशाम विराजे माथे रतन मोपोट छबी छाजे परमविशाल मनोहर खाला तेरी ड्रस्टी भिकुटी विक्राला कुंडल शवन चमाचम चमके भियमाल मोतन मनी दमके करमे गदात्र शोल को ठारा पल भिज़ करे अरिह संहारा पिंगल क्रिश्न चाया नंदन यम कोनस्थ राग्र दुख मंजन सोरे मंद शनी दस नामा घान पुत्र पुजही सब कामा जापर प्रभु प्रसन हम जाहे रंक हो राव करे अक्षन माहे परवत हो त्रण हो इनिहारत त्रण हो को परवत करी डारत राज मिलत बन राम ही दिन्यों कैते हो कीमती हरिन्यों बन हो में म्रिध कपट दिखाई मा तु जान की गई चुराई लग नहीं शक्ते वे गल करे डारा मची गादल में हाहा कारा रावन की गति मति पोराई राम चंद्र सो बैर बढ़ाई दियों केटे करे कंचन लंका बज बज रंग बीर की डंका निप विक्रम पर तो ही पगुधारा चित्र मयूर निंग लेगे हारा हार नौल खाला क्यों चोरी हाथ पर डरवाय तोरी भारी दशाने क्रिष्ट देखायो तेली ही घर को रोचलवायो विनय राग देपक महदीन्यो तब प्रसन प्रभुहव सुखनीन्यो हरे श्चंद्र निपनार बिपानी पाप हुँ भरे डोम घर पानी कैसे नल पर दशा सिरानी भूजी मेन तोद गए पानी श्वी शंकर हिंगयो जब जाई पारवती को सती कराई तनिक विलोकत ही करी रीसा नभूड गयो गोरी सुत सीसा पांडव पर भै दशा तो भारे गचें द्रोपने होते उधारे को रव के भी गती मती मार्यों योध महा महारत करडार्यों रव कह मुख महधर तत काला लेकर कूदी पर्यों पाताला शीष देव लखी बिन की लाई रव को मुख ते दियों छडाई गौहन प्रभु के साथ सजाना जग दिंग जगर दभ मिद स्वाना जंबुक सिंह आदे लख धारे सोपन चूतिश कहत पुकारे गजवान लक्षमी दह आवे हैते सुख संपति उपचावे गर दभ हाने करे बहु काजा सिल्ह सिल्ह कर राज समाजा जंबुक बोधी नष्ट कर डारे नगदे कश्ट प्राण संहारे जब आवही प्रभु स्वान सवारे चोरी आदी होए डर्मारे ऐसे ही चारे चरण यह नामा स्वर्ण लोह चांदी अरुतामा लोह चरण पर जब प्रभु आवै धन जन संपती नष्ट करावै समताताम्र रजत शुबकारी स्वर्ण सर्व सुख मंदल आरी जो यह शनी चरित्र नित गावै कब होना दशाने क्रेष्ट सतावै अदभुत नाथ दिखावै लीला करशत्रों के नशिवली हेला जो पंडित सोयोग्य बुलवाई विधिवत शनी रह शांती कराई पीपल चल शनी दिवस चरावत देपदान दय बहु सुख पावत कहत राम सुन्दर प्रभुदासा शनी सुमिरत सुख होत प्रकाशा पाठ शनी शर देव का कि हो भगत तयार करत पाठ जाले इस देन हो भग सागर पार प्रेम से बोलिये भगत जै हनुमान जै जै श्री राम भगतो हनुमान जी को भगवान शिर्के ग्यारवे रूद्र अवतार की रूप में माना जाता है और उन्हें शक्ति यान, वीर्ता, बुधी मता, निस्वाट सेवा के प्रतीक के रूप में पूजा जाता है इन्हें जीवन भर ब्रह्मचर्य का पालन करने वाला एक अमर माना जाता है जो सभी प्रकार के नकरात्म प्रभावों या प्रलोभनों को रोकने की शक्ति रखता है इन्होंने अपना जीवन भगवान राम और सीता को समर्पित कर दिया इन्होंने बिना किसी उद्देश्य के कभी भी अपनी ताकत या वीता नहीं दिखाए इस प्रकार के पूर्णियो को प्राप्त करने के लिए हनुमान की पूजा करनी चाहे भकतों इंद्र के वज्र से हनुमान जी की ठुटी यानि संस्क्रत में हनु तूट गए थी इसलिए उनको हनुमान का नाम दिया गया इसके अलावा ये अनेक नामों से प्रसिब हैं। जैसे बजरंग बली, मारूती, अंजनी सुथ, पवन पुत्र, संकट मोचन, केसरी नंदन, महावीर, कपीश, शंकर सुवन, आदिय। त्रेता योग में, रामायन के समय, भगवान श्री राम की सहायता, राक्षसों का वद, तथा अपने भगतों के संकट हरने पर, उनको इन नामों से पुकारा गया। प्रेम से बोली भगतों, पवन सुथ हनुमान के जैसे। संकट मुचन है हनुमान, करते भगतों का कल्यान, जो भी प्रभूशे राम को भ्याते, उनको सदा बजरं रहे भाते। शनी मंगल है इन काबार, कष्टों से करते हैं उथार, हूत पिसाजन कट नहीं आते, जो महलेल कधान लगाते। हनुमत है अंजना के लाई, हनुमत से डरते है काई, एक हाथ में गदा विराजे, काधे उन्ज जने उसाजे, लाल रंग महावीर को भाई, रहते सदा है धुनी रमाई, राम नाम इनको है प्यारा, भुष्टों को हनुमत ने सुहारा। भक्तों, महावीर हनुमान प्रपु, श्री राम के अनन्य भक्ते हैं। हनुमान जी ने वानर जाती में जन लिया। उनकी माता का नाम अंजना और उनकी पिता वानर राज केश्री है। इसी कारण इन्हीं आंजने और केश्री नंदन आदी नामों से पुकारा जाता है। वही दूसरी मानता के अनुसार हनुमान जी को पवन पुत्र भी कहते हैं। हनुमान जी के जन्म के पीछे पवन देव का भी योगदान था। एक पार अयोध्या के राजा दशर अपनी पत्नियों के साथ पुत्रेश्टी हवन कर रहे थे। यह हवन पुत्र प्राप्ति के लिए किया जा रहा था। हवन समाप्ति के बाद गुरुदेव ने प्रशाथ की खीर तीनो रानियों में थोरी थोरी बांट थी। पवन देव ने खीर का एक भाग वायोध्वारा विस्थापित कर दिया। जिसे एक कौवा अपने साथ उस जगा ले गया जहां अंजनी मा तपस्या कर रही थी। यह सब भगवान शिव और वायोध्या के इच्छा अनुसार हो रहा था। तपस्या करती अंजना के हाथ में जब खीर आई तो उन्होंने उसे शिव जी का प्रशाद समझ कर द्रहन कर लिया। इसी प्रशाद के वज़े से हनुमान का जन हुआ। प्रेम से बोले भगतों पवन्सुत हनुमान की जय। हनुमान है भक्त राम के सब भगतों के हैं सरताज। अंजना जी है जिनके माता पिता है के शरिवान अलिराज। पुत्र प्राप्ति कु राजा दशरत कर रह थे पुत्र इस्ठिहवन। प्रशाद रूप में मिला जोखे। बह गए उसका असका। एक कागा ने खीर उठाया जा बैठा है दूर जगह पर तब कर रही थे माता अंजना। पुत्र रहे तुझा ही थवर। कागा ने फिर उनके हाथ में खीर का वह अंश गिराया। प्रशाद समझ खाया माता ने। पुत्र रूप में हमत आया। भक्तो आये सुनते हैं हनुमान जी को प्रसंद करने का सबसे पावन मंगलवार व्रत कथा। एक समय की बात है एक ब्रामहन दमपत्ती की कोई संतान नहीं थी। जिस कारण वह बेहत दुखी थे। एक समय ब्रामहन वन में हनुमान जी की पूजा के लिए गया। वहां उसने पूजा के साथ महावीर जी से एक पुत्र की कामना की। घर पर उसकी स्त्री भी पुत्र की प्राप्ती के लिए मंगलवार का ब्रत करती थी। वह मंगलवार के दिन व्रत के अंत में हनुमान जी को भोग लगा कर ही भोजन करने थी। एक बार व्रत के दिन ब्रामहनी ना भोजन बना पाए और ना ही हनुमान जी को भोग लगा सकी। उसने प्रण किया कि वह अगले मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगा कर ही बोजन करें। वह भोगी प्यासे छह दिन तक पड़ी रही। मंगलवार के दिन वह बेहोश हो गए। हनुमान जी उसकी निश्ठा और लगन को देखकर पसंद हुए। उन्होंने आशिरवास्वरू ब्राम्भणी को एक पुत्र दिया और कहा कि यह तुम्हारी बहुत सेवा करेगा। प्रेम से बोलिये भक्तु पवन सुधन मान की जय। आओ सुनाए हनुमत ब्रत कथा श्रवन पकरते खरिपा हनुमार। मंगलवार के पावन कथा से निर्ता यस्वै भौ संभार। एक थे ब्राम्भण दंपति जिन का नहीं था कोई भी संतार। तब ब्राम्भण ने वन में जाकर किया है हनुमत का गुड़गा। उसके पतनी भी धरते थे हनुमान का सदा ही ध्यार। अपने भक्तो का कष्ट देखकर महावीर नितिया वर्दा। सश्रेर बालक प्रकट हुआ है कहा हनुन ये पत्र तुम्हारा करगा तेरे निस दिन सेवा। होगा यह तुम सब का दुनारा। भक्तो बालक को पाकर ब्राम्हनी अति प्रसंद में हुई। उसने बालक का नाम मंगल रखा। कुछ समय अपरांग जब ब्राम्हन घर आया तो बालक को देख पूझा कि यह कौन है। पत्नी बोली कि मंगल वार व्रत से प्रसंद होकर हनुमान जी ने उसे यह बालग दिया है। ब्रामहन को अपने पत्नी की बात पर विश्वाश नहीं हुआ। एक दिन मौका देख ब्रामहन ने बालग को फुए में गिरा गिया। घर पर लोटने पर ब्रामहनी ने पूछा कि मंगल कहा है। तभी पीछे से मंगल मुस्कुरा कर आ गया। उसे वापस देखकर ब्रामहन आश्चर चकित रह गया। रात को हनुमान जी ने उसे सपने में दर्शन दिया। और बताया कि यह पुत्र उसे उन्हों ने ही लिया है। ब्रामहन सत्य जानकर बहुत खुश हुआ। इसके बाद ब्रामहन दंपती प्रत्येक मंगलवार को व्रत रखने लगे। जो मनुष्य मंगलवार व्रत कथा को पढ़ता या सुनता है और नियम से व्रत रखता है। उसे हनुमान जी की खृपा से सब कष्ट दूरबोकर सर्व सुख प्राप होता है। और हनुमान जी की दया के पात्र बनते हैं। प्रेम से बोलिये भगतों पवन सुथ हनुमान की जय। हुई ब्राम्हनी अतीप्रसन नाम रखा है उसका मंगल। वन से लोटे जब ब्राम्हन दे देख के बालक हुए है बिहन। पूझा पत्र बी से कौन है बालक जो रहता है अपने हिंगर। ब्राम्हनी ने कहा प्रभू गृपा है हनुमान ने दिया यहाँ है। हुआ विश्वाशना ब्राम्हन देव को बालक कुवाव में वेक दिया है। ब्राम्हनी ने पुझा कहा है मंगल। ब्राम्हनी नजलम दाज किया है। तभी मंगल पीछे से आया, माता को दिख वो मुसकाया, रामन को विशवाश हुआना, प्रभू की है ये कैसी माया। तब एक बार हनुमान जी को सुला कर माता अंजनी ग्रह कारे में व्यस्थ हो गई, तभी हनुमान जी की निल खुल गई, तथा भूख से व्याकुल हो सूरी को मीठा पल सबच कर उन्होंने उसे अपने मुख में भड़ लिया, उस समय रहन चल रहा था। सूरी के यह गती भाबते हुए, राहूं ने देवराज इंद्र के पास जाकर उन्ही सारा वृत्तांत सुनाया। तब देवराज इंद्र ने देखा कि छोटी से हनुमान सूरी को अपने मुख में रख कर खेल रहे हैं और सारा जगत त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहा है। उसी समय हनुमान जी की व्रिष्टी इंद्र की ओर गई और उसे भी पल समझ कर खाने लगे। इंद्र ने हनुमान जी को अपनी ओर आता देख कर उन पर वज्र से प्रहार किया। वज्र की प्रहार से सूर्य हनुमान जी के मुख से आजाद हो गया। और हनुमान जी मुर्षित होकर केर परे। तभी वायो देव ने वायो की गती रोक दी। जिस कारण सारे जगत में वायू संचार बंध हो गया और सभी जी मृत्यों को प्राप्थ होने लगे देवराज इंद्रिस समे सभी देवताता ब्रम्हा जी के पास गए तत्पस चार ब्रम्हा सहित सभी देवताओं ने वायू देव के पास जाकर उनसे विंती की कि वायू का तथा सभी हनुमान जी को बल, बुध्धी और चिरंजिवी होने का आशिरवार प्रदान करे। हनुमान जी की मुछा समाप्थ हुई और श्रिष्टी में नव संचार होने से मानव सहित सभी जीवों की रक्षा हुई। प्रेम से बोलिये भक्तों पवन सुथ हनुमान की जै एक बार की बात है भक्तों अंजना गई हनु को सुला कर भूख से नेन्द खुली हनुमत की शूले पुरिया है मूह में भै चारो और अंधकार है छाया राहु की तो कुछ समझ ना पाया ग्रहन काल में यह हुआ क्या इंद्र देव को सब बात बताया इंद्र ने किया है बज्ज प्रहार हनुमत मूछित गिरे धरापर पवन ने रोका वायु संचार सारी प्राणी कर रहे थे थर्थर सभी देवता पास है आए हनुमान को कैसे जगाए तब प्रहमान देया है जीवन हनुमान उठ्यकर मुस्ताय भक्तों मर्यादपुशोत्तम श्री राम के सत्वोत्तम सेवत सखा और भक्त श्री हनुमान सत्गुणों के भंडार है श्री हनुमान के परम पराक्रमी सेवा मूर्टी स्वरूप से तो सभी परिचित है लेकिन वह ज्यानियों में भी अग्रगर्ण्य है वह अतुलित बलके स्वामी है उनकी अंग बज्र के समान कठोर एवं शक्तिशाली है उन्हें बज्रांग नाम दिया गया जो आम बोचाल में बज्रंग बन गया बज्रंग बली केवल गदाधारी महामली ही नहीं बलके बिलक्षन और बहु आयामी मानसिक और प्रकर बौतिक गुनों के अध्भु धनी है हनुमान जी राम सेवा अथार सात्विक सेवा के शिखर पुरुष ही नहीं थे बलके अनन्त आयामी व्यक्तित्व विकास का महा आगाश है विवेग, ज्यान, बल, पराकरव, सैयम, सेवा, समरपर्ण, नेत्रित्व, संपन्नता आदी विलक्षन गुनों के धनी होनी के पावजूद उमें रत्ती भर अहंकार नहीं था हनुमान जी समाजिक, समन्वय और विकास के अगर्दूत है वह योधा के रूप में पवन गती के स्वामी है बलके वह सुशाशित राम राजिके, पुरूधा और कुल पुरोहित में है प्रेम से बोले भगतों, पवन सुथ हनुमान की जै सबसे बड़े है सेवक हनुमत, कोई ना उनसा राम का दार सदुगुन का भंडार महावे, सर्व ग्यान है जिनके पास अगर पाना है राम शरण को, भजु हनुमान तुम निस दे करेंगे ग्रपा बज रंग बलेजे, मन दिर्मल ना होगा मले हनुमत पवन गती के स्वामी, दया करते हैं अंतर यामी अपने भगतों पर होते सहाई, पिपास गाल भी कंदनाई ओम हन हन हन, हनुमत नमहाँ, यह हनुमान का मूल है मंत्र होती उन में विशेश के पाँ, जो रखते हम रचायं के भगतों मानता है कि पवन पुत्र हनुमान जी का जन मंगलवार के दिन हुआ था जिस कारण मंगलवार के दिन उनकी विशेश पूजा अर्जना करने का विधान है मंगलवार के दिन हनुमान चालिसा का पार्ट करना लाबकारी होता है मंगलवार के दिन हनुमान जी की मूर्ति पर चमेली का तेल और सिंदूर चड़ाएं इस दिन तामसिक भोजन और शराब का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए मंगलवार के दिन भगवान राम के नाम का जाप करे इससे आपको हनुमान जी का अश्रवार प्राप्थ होगा हनुमान जी की पूजा में तुलसी के पत्तों का प्रयोग शुब माना जाता है हनुमान जी को लड़ू बहुत पसंद है इसलिए उन्हें लड़ू का भोग अवश्य लगाए पूजा का समापन हनुमान जी की आर्टी के साथ करे अंत में हनुमान जी से प्रात्ना करे प्रेम से बोली भगतों जै हनुमान जै जै श्री राम